आज मैंने पाँच मिनट में एक ऐसा नाश्ता बनाया है जिसको आप लंबे समय तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आराम से पंद्रह से बीस दिन तक चलता है और फटाफट से बच्चों को इनको दो मिनट में बनाकर खिला सकते हैं। खाने में टेस्टी, बनाने में आसान ये रेसिपी घर में बच्चों को बहुत पसंद आती है। चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए है इसको बनाने के लिए कच्चे आलू। मैंने ये ज़्यादा क्वांटिटी में आलू लिए हैं तो आलूओं को सबसे पहले हमें अच्छे से छील लेना है। छीलने के बाद धो लेना है। तो अभी मैं यहाँ पर आपको फ़िलहाल तीन आलूओं का नाश्ता बना के दिखा रही हूँ। आलूओं को धोने के बाद चाकू की मदद से इनको हमें एकदम बारीक बारीक चॉप करना है। यानी जितना आप बारीक कर सकें इसको, उतना बारीक आप आलू को कर लीजिए कुछ इस तरीके से। ये देखिए, सारे आलूओं को मैंने एकदम बारीक बारीक महीन चॉप कर लिया है। चॉप करने के बाद अब मैंने क्या किया कि गैस पे रख दिया है पानी गर्म होने के लिए। पानी को हमें पूरी तरीके से गर्म नहीं करना है, ऐसे ही इस पानी में हमें कटे हुए आलूओं को डाल देना है और इनको हम लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से उबालेंगे। तीन मिनट से ज़्यादा इनको नहीं उबालना है। तो बीच बीच में हम ऐसे उलट पलट देंगे जिससे कि आलू हमारे हाफ़ बॉयल हो जाएँ। ध्यान रखें कि आलूओं को हमें आधा उबालना है। आलू हमारे आधे उबल चुके हैं, आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ़ स्टार्च आ गया है, बस इससे ज़्यादा इसको नहीं पकाना है। गैस को बंद कर देना है और इन आलूओं को हमें एक बाउल में निकाल लेना है। निकालने के बाद अब इन आलूओं को हम हल्का ठंडा करेंगे। ध्यान रखना है, पूरा ठंडा नहीं करना है। आलू हल्के ठंडे होने के बाद इसमें डालूँगी मैं सीजनिंग, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, एक चम्मच चाट मसाला। आप देख सकते हैं इसमें अभी भी धुआँ निकल रहा है, पूरा ठंडा नहीं हुआ है। और धनिया को काट के डाल देंगे। साथ ही साथ इसमें डालूँगी मैं चार से पाँच चम्मच कॉर्नफ्लोर। सारी चीज़ों को आपस में पहले हम एक बार अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तो आप चम्मच से ऐसे इन सबको अच्छे से मिलाएँ। मिलाने के बाद इसमें मैंने थोड़ा नमक डाला टेस्ट के अनुसार और इसको हम फिर से एक बार और अच्छे से मिला देंगे और अब हम इसको कर लेंगे ठंडा। सारी चीज़ें ठंडी होने के बाद मैंने पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं, इनको भी हम कद्दूकस करके इसमें डाल देते हैं। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाथों की मदद से अच्छे से मिला लेंगे क्योंकि ये अभी ठंडा हो चुका है। और अब हम दबाते हुए पोर्शन को इसका टैटर टोस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इसमें हमें कोई भी गोल या फिर ओवल शेप नहीं देना है, बस ऐसे दबा देना है और दबाते हुए डिज़ाइन बना लेनी है। तो मैं सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके और टोट्स बना के रख लेती हूँ। ये हमारे थोड़े से टोट्स बन गए हैं, तेल गर्म हो गया है तो इनको मैं तेल में डाल देती हूँ गरम गरम।
ध्यान रखें कि इनको हाई फ्लेम पे ही तलें और उलट पलट दें, जिससे कि सारे तरफ़ अच्छे से सिक जाएँ। कुछ इस तरीके से हमारे टोट्स हो गए हैं खाने के लिए तैयार। इनको तेल से निकाल कर मैं करूँगी सर्व। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना है, अभी गर्म है तो मैं अच्छे से पकड़ नहीं पा रही हूँ। ये देखिए, इसमें से जो क्रिस्पी साउंड है ना, बहुत अच्छा आ रहा है। इस snacks को आप टमाटो केचप और मेयोनी के साथ कीजिए सर्व। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको लंबे समय तक कैसे स्टोर करना है। तो हमें ऐसे डिज़ाइन बना लेनी है और इनको रख लेना है एक एयर टाइट कंटेनर में रैप लगाकर और रख देना है फ्रीज़र में। आराम से पंद्रह से बीस दिन तक चलता है। आइडिया अच्छा लगा तो कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताना।